हाई रख्मान रहीम तुभ्योज हाजिर है एक और जबरदस्ती नई रैस्पी के साथ यह बहुत ही डिफ्रेंट रैस्पी बनने वाली है आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही जबरदस्ती राजकचोरी इसको बनाना बहुत आसान है step to step follow करेंगे तो ऐसे ही जबरदस्त बने की यहां पर राजकचोरी बनाने के लिए सबसे पहले मने ले लिए है सुजी थोड़ी सी यह मीडियम साइस की ःती गणफ माती है जिसको मोकी सुजी कहते हैं यह वह सुजी है और साथ ही मैंने ले लिया है मैयदा, दो कप सुजी ए और उसमने एक कप मै अнова atoms मे औरदस्तelnे करेंगे और इन दोने चीज़ों को अच्छी के से मिक्स कर लेंगे ठीक है तो बिल्कुल स्टेप टू स्टेप आप फॉलो करते जाएं बहुत ही जबर्दस बनती है बहुत ही मज़दार लगती है खाने में और अगर आपके घर में कूपार्टी वगारा हो तो उस पे भी को बहुत जादा ये पसान आने वाली है जी तो बनाते है राज कचोरी यहां पर मैंने सूजी और मैदे के अंदर डाल दी है हाफ टीस्पून के बराबर नमक और अब इसको हमने गूनने का प्रोसेस करना है इसको गूनने का कुछ भी हमने शामल नहीं कोई सोडा नहीं और थोड़ा सा नमक अब इसको हमने कर लिया है स्पेचुला की बंदद से हलका सा मेक्स और फिर इसको गूनने का प्रोसेस है हाथ की मुदद से हम इसको गून देंगे लेकिन आपने याद रखना है इसको गूनने के लिए आपने बहुत तेज गरम पान जिसे कहते है बॉ इसको स्पेचुला से मिक्स करते जाएंगे और इसके बाद हाथों के बज़ा से गून के एक अच्छी सी जबर्दसी डो त्यार कर लेंगे बहुत ही यम्मी बनता है बहुत ही टेस्टी बनता है जरूर बनाईएगा मुझे अपना फीड़बैक देना बिल्कुल मत भूलिय जगा कि आपको इम्मी रेस्पी कैसी लगी बिलकुल बाजार जैसी राजकचोरी बनके त्यार होती है यह देखिए डो को इस तरह का सॉफ्ट होना चाहिए इसके बाद हम धाम के डो को तकरीब 15-20 मिन के लिए रेस्ट दे देंगे और इसके बाद गून के पेड़े की शक होता है उससे तकरीबर डबल साइज का होता है तो उसमें आप काटेंगे करके ऐसे अपने पीस निकाल लेंगे और फ्राइंग का प्रासेस स्टार्ट हो जाएगा फ्राइग करने की थोड़ी सी टेकनीक है अपने एक तो ऑईल को बहुत तेज गरम करना है और उसके अंदर दालने की जरूत नहीं है जिसके पूल लेगी तो बस इस तरह से हम जितनी बनाना चाहते हैं उतनी राज कचोरियां बनाके फ्राइग कर लेंगे मैंने यहां पे तीन से चार इस डो की मदद से त्यार की थी और बस आप सिंपल आगे फिलिंग का प्रासेस आगिया है जी य यहां पे मैंने आलू और चनिया की त्यार की हुई चार्ट को इसके अदर शामिल कर दिया है इसके बाद वैसे आप चाहें तो आप्षिनल होता है आप चाहें तो टमैटोस भी इसके अंदर एडिट कर सकते हैं मैं टमाटर नहीं डाल रही मुझे खुद भी नहीं पसांद इसके अलावा आप मैं इसके अनियंस डालने जा रही हैं जिनको मैंने चोटा चोटा सा चॉप करके रख लिया है एक चार्ट की भी तरह हम इसको ले सकते हैं गोल गपे की तरह भी ले सकते हैं लेकिन इसका बेसिक नाम राज का चोरी ही होता है और यह खाने में बहुत इसी तरह हमने यहां पर सेव आपको नज़रा आ रहे हैं कि बारीक सेव का इस्तमाल करेंगे ग्रीन चिली काट के रखी हैं वो डालेंगे अनार के दाने अनार के दाने इसके साथ बहुत ही जबर दस्टेज दे दें और इसको बिल्कुल भी आप स्किप मत कीजिएगा क्योंक बिल्कुल ही नमंकिन सी बात है अच्छा जी यहां पर गोल गप्पे और राज को चोरी यह इस तरह की जो इमली की चटनी जबरदसी त्यार होती है इसकी भी रेस्पी मैं इंशाल आपको बहुत जल दूँगी यह आप इसके अंदर शामिल करेंगे मैं बना के मैंने पहले सा मीठा टच देती है और जादा यह थोड़ी तीकी होती है जो इस तरह की चीज़ों के सब्सक्राइब बहुत जबरदस्ट देती है तो जनाब यह हम इसके अंदर शामिल कर देंगे इसी तरह फिलिंग का प्रॉसेस चलता रहेगा और अब हम इसके अंदर शामिल करने जा झेल की थाहगा है ठीक है तो आब हम इसके दन शामिल करें एपनी सेवर ओपर से अंदर के दाने और की बाना और यह थिधा अगर आपका धही थोड़ा खटा हो ना तो उसकी खटास खतल हो जाती है अकसर होता है ना धही खटा-खटा होता है अगर आप इसमें एक से दो धकन दूद के शामिल कर देंगे ना या तीन धकन तेबल स्पून के पराबर तो बोत है आपके दूद के अंदर जो धही के अंदर खटास होती है वो खतम हो जाती है ठीक हो गया जी अब हम इसमें दही डाल रहे हैं जितनी जादा और जितनी अच्छी फिलिंग आप इसके अंदर डालेंगे उतनी ही जबरदस आपके राज को चोरी बनके तियार हो जाएगी यह है जी हमारी आज की रेस्पी उमीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी जरूर ट्राइ कीजेगा और मुझे अपना फीड़बेक देना बिलकल भी मत भूलिएगा कि आपको मेरी आज की रेस्पी कैसी लगी इसी तरह की जबरदसी नई रेस्पी के साथ दुबारा हाजिर होंगे इन्शाला दौाओं में याद रखें मेरे चनल को सबस्क्राइब करना वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकल भी मत भूलिएगा अलाहाफेज अपना ह्याल रखें